हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। यहाँ पे मैंने आज चने की दाल से कुछ टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए मैंने दाल को भिगो के रख दिया था पाँच से सात घंटे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने कुछ मसाले ले लिया है, जिसमें लहसुन, धनिया, मिर्ची, हींग, जीरा, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, धनिया है। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं फ्रेंड्स एक मिक्सर जार। मिक्सर जार का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। यहाँ पे हम सारे चना की दाल को डाल देते हैं और जो मसाले लिए था वो सारे इसमें इकट्ठा ही पिस जाएगा। तो मैं इकट्ठा ही सारे डाल दे रही हूँ, आप बाद में भी पीस सकते हैं मसाले को, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है दो बार पीसने की, आप एक बार में ही अच्छी तरह से इसको पीस सकते हैं। अगर आपके पास चने की दाल ज़्यादा भिगो रखा है तो आप दो बार में पीसें। आप देख पा रहे हैं कि हमने पीस लिया, लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पे थोड़ा पानी डालना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा तो ये पीसेगा नहीं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने दो से तीन चम्मच पानी का इस्तेमाल किया है। अभी अच्छी तरह एक पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो हमें इसको बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं करना है, ना बहुत ज़्यादा बारीक करना है, मीडियम साइज़ में रखना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने पीस लिया है। तो आप देख पा रहे हैं इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया हरा धनिया डालने की वजह से, तो थोड़ा ये हरा हरा लग रहा है, लेकिन इसका पेस्ट बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं इस तरह से। तो आप देख पा रहे हैं कि हमने इस तरह से एक बाउल में ले लिया है। अब फ्रेंड्स इसको ढक के रख देते हैं और हम चलते हैं इसका आटा बना लेते हैं। आटा बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने चावल का आटा का इस्तेमाल किया। यहाँ पे दो कटोरी चावल का आटा ले लिया है मैंने और यहाँ पे थोड़ा सा गेहूँ का आटा डाल देती हूँ, बड़ा चम्मच एक। आप दो से तीन चम्मच छोटा चम्मच डाल दे सकते हैं। और यहाँ पे चाव गेहूँ का आटा डालने से फ्रेंड्स इसमें बाइंडिंग अच्छी आ जाएगी और एक अच्छा सा आटा बन के तैयार हो जाएगा ये। तो आटा बनाने के लिए हमने थोड़ा सा गर्म पानी का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, क्योंकि गर्म पानी से ना चावल का आटा बहुत अच्छे से बन जाता है। तो यहाँ पे जैसे हम नॉर्मल आटा बनाते हैं वैसे आटा बना लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि हमने आटा यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह से बना लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आटा को हम ढक के रख देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए। यहाँ पे हमने एक टोपिया ले लिया है जिसमें दो से ढाई लीटर पानी डाल दिया है। तो बहुत ज़्यादा टोपिया फ्रेंड्स नहीं भरना है, नहीं तो पानी ऊपर आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक छालनी थी सब्जी धोने को, वो मैंने रख दिया और उस पर एक थाली को जचा दिया है बिल्कुल अच्छी तरह से कि भाप बाहर ना आए। और यहाँ पे मैं फ्रेंड्स जो मैंने पेस्ट तैयार कर रखा है इसमें अब डालूंगी नमक, हरा धनिया, बारीक कटी हुई मिर्ची, क्योंकि मैंने पहले नमक नहीं डाला था तो अब इस टाइम पे मैं डालूंगी। नमक पहले डालने से क्या होता है फ्रेंड्स कि पानी छोड़ देता है नमक डालने से। आप कुछ बना रहे हो तो पहले नमक डाल देंगे तो पानी छोड़ देता है, तो हमें उसी टाइम पे नमक का इस्तेमाल करना चाहिए जब हम बनाते हैं उसको।
तो हमने यहाँ पे छोटी छोटी लोइयाँ लेनी है और पूरी के आकार का बना लेना हमें, जैसे कि हम छोटी पूरी बनाते हैं इस तरह से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि अगर आपके हाथ में आटा चिपकता है तो आप थोड़ा सा चावल का आटा हाथ में लगा लें तो अच्छा रहेगा, बहुत अच्छे तरीके से बन जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं कि मैं ऐसे ही बना दे रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा आटा लगाने से ना बहुत अच्छा बन जाता है, चिपकता नहीं हाथ में। तो इस तरह से छोटी छोटी लोइयाँ लेंगे और हम हाथ की मदद से बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इसकी स्टफिंग कर लेते हैं इस तरह से। तो इसको बनाना फ्रेंड्स बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन के तैयार होता है। तो इस तरह से हम एक एक करके सारी स्टफिंग कर लेते हैं इसमें। तो आप जितना छोटा बनाएंगे तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि छोटा बहुत जल्दी पक के तैयार होगा। तो आप छोटी पूरी बनाएं और इस तरह से बनाएं। ये चावल के आटा से बहुत टेस्टी नाश्ता बनता है फ्रेंड्स, तो आप ज़रूर बनाएं एक बार इस तरह से, और खाने में बहुत टेस्टी होता है। आप एक बार बनाएंगे तो मतलब कि हफ्ता में तो एक बार सोचेंगे ही बना ले। अगर एक बार आपने बना के इस तरह से खा लिया तो बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी होता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बना लिया है सारे। बच्चे भी बहुत मन से खाते हैं, बड़े भी खा लेते हैं, तो बहुत अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इस तरह से बना लिया है सारे। अब यहाँ पे हमारा पानी जो है गर्म हो चुका है, तो यहाँ पे तेल लगा देते हैं थोड़ा सा। इससे क्या होगा ना कि चिपकेगा नहीं ये थाली में। तो यहाँ पे एक एक करके इस तरह से हम रख देते हैं। आप देख पा रहे हैं कि बहुत अच्छे तरह से जो है भाप आ रहा है इसका, तो ये चिपकेगा नहीं। अगर इसका भाप नहीं बनेगा, आप पहले रख देंगे तो चिपकता है ये, भाप आने के बाद ये चिपकता नहीं है। तो फ्रेंड्स हमारा एक बैच हमने रख दिया, दूसरा भी इस तरह से तैयार कर लिया है। तो आप इसको पाँच से सात मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे ना, तो इतने में इसका कलर चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके हम रख देते हैं इस तरह से। मैंने थोड़ा ही बना रखा है इसलिए मैं दो बार में ही रख देती हूँ सारा। तो जहाँ पे मतलब भाप निकल रही है यहाँ पे हम दोबारा रख देते हैं और फिर थाली से ढक देते हैं। तो फ्रेंड्स हम 10 से 15 मिनट मीडियम फ्लेम पे इसको छोड़ देते हैं पकने के लिए। तो जैसे कि ये भाप में ही पकता है, तो एक बार भाप अच्छे से आने लग गई तो ये 10 से 15 मिनट में आराम से पक जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने इसको नीचे उतार लिया है और फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो आप देख पा रहे हैं कि कितने अच्छे से पक के तैयार हुआ है, इसका कलर चेंज हो गया है, बहुत अच्छी तरह से पक गया है। तो हम फ्रेंड्स इसको अब यहाँ पे एक एक करके निकाल देख रहे हैं। तो आप देख पा रहे हैं ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है और कितने अच्छे से पक के तैयार हुआ है। फ्रेंड्स आप इसको इस तरह से भी खा सकते हैं और आप इसको थोड़ा फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, इससे थोड़ा सा चटपटा और हो जाएगा और थोड़ा करारा भी हो जाएगा।
क्योंकि पानी में पानी में भाप से उबाल रखा है तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट होता है। तो यहाँ पे हम तड़के के लिए थोड़ा सा घी डाल देते हैं कढ़ाई में और आधा चम्मच राई डाल दिया मैंने। बारीक कटा हुआ अदरक, हरी मिर्ची, यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने हरा लहसुन का इस्तेमाल किया है, बारीक कटा हुआ। और हमारा तड़का थोड़ा सा फ्राई हो जाए फिर उसके बाद हम अपना जो हमारा टेस्टी नाश्ता है उसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारा तड़का थोड़ा सा ब्राउन हो चुका है। तो यहाँ पे हम इस फ्रा फरा को डाल देते हैं। इसको फ्रेंड्स फरा बोलते हैं, कहीं कहीं पे चावल का आटा का टेस्टी नाश्ता बोल देते हैं, कहीं पे फरा बोलते हैं। तो बेसिकली इसको फरा ही बोलते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारा फरा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है और बहुत ही टेस्टी फ्रेंड बना हुआ है, बहुत ज़्यादा। मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगता है मतलब खाने में, <laughs> बहुत ही टेस्टी। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ना हरा धनिया का इस्तेमाल किया। हरा धनिया से थोड़ा सा लुक अच्छा आ जाएगा। और दो मिनट हम इसको ढक देते हैं। हरा धनिया बिल्कुल इसमें अच्छी तरह से मिल जाएगा। आप इसको चाय के साथ, चटनी के साथ सर्व करें फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।